कि चलेगे वाई एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत था माइटीजिन पर्फॉर्म सिक्षा सिटी पर तो दोस्तों मैंने कहा था कि मैं आपको आज दोनों ही करेंट अफ़र प्रजेंट कर दूँगा तो मैंने आपको पंद्रा जून के के प्रेजन का का क्रेंट अफ़ेर मैंने बोला ता आपको की साम तक अप्रोड कर दूँगा तो वह साम आगी भाई जिसमें से इसे से इस्ट पूछे जो कि आपके अपके एक्जामनेशन पहने गिविंग इंडेक्स में तो वह हो जाएगा इंडोनेश्या दूसरा कोशिन क्या है कि हाली में किस राज्य सरकार ने भारत और पदम पुरसकारों के अपने संस्ट्रंट के स्थापना जो है कि स्थापित करने का निर्णा लिया माराश वरियाना आसम्यकेला तो यह वह का कोश्चन जो आपको पूछा गया था कि किस सरकार ने ट्रांसजेंडर समुदाय को राज पुलिस विभाग में कॉंस्टेबल सब इंस्पेक्टर पदू के लिए आविदन करने के अनुमती दिए तो आपको स्क्रीन पर एंसर भी दिख रहा है वह कौन सा सरकार हो कि अगर पूछा जाएगा कि पेटा ने जो है कि कि किसको पर्सन आफ देयर चुना था तो वह जाएगा अगे बढ़ते हैं आज का पहला कोश्चन ले लेते हैं तो युवन महासभा ने हालेही में सुरक्षा परिस्तदों को कितने नए नए देसों को अस्थाई तर पर पे इसके सदस के लिए चुना है यूवन जनरल असंबली है रिसेंटल एलेक्टेड हाव मेनी न्यू कंटीज ऑफ दे सेक्यूर्टी कांसल एजर्स मेंबर 357 या 10 तो वरी वरी इंपोटेंट कोशन यह कंफर्म आपको पूछा रहेगा तो वह जाएंगे पांच देस और वह प कोशन जो कि आपको पूछा जाएगा तो इस कोशन को ध्यान नखेगा क्योंकि पूछा जाने वाला कोशन है आगे बढ़ते हैं अगला कोशन ले लेते हैं अगला कोशन है दोस्तों कि समुद्र में अपनी ताकत बढ़ाने के लिए भारत को जल्दी 95 प्रतिशन स्वधी सी कि यानि हमारी खुद की बनाई गई पर्मारों हमलावर पड्डिब्या मिलेंगे कितनी हाव मेनी न्यूक्लियर अटैक सम्मरीन विल इंडिया सून गिट 95 परसंट इंडिजीनियस इंक्रीज इस सिंट एड़ दसी 3 5 10 या 20 तो जो सही इंसर हो जाएगा वह जाएंगे तीन पंडुब्यां तीन पंडुब्यां जो कि 90 परसंट जो है इंडिजीनिशली बनाई जा रही हैं जो कि हमारी समुद्र की ताकत बढ़ाएंगी तो इनको जोड़ा जाएगा हमलावर जो आपकी पंडुब्या होंगी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कोशन जो कि आपको जाएगा और वो कोशन का हो जाएगा वह जाएगा आपका आफ्री की बाल देवस ध्यान रिक्याइब करते हैं तो वह हम से लिबेट करते हैं 16th June को भशलीबेट किया जाता है तो 16 जून को अभी जो है हारही में वर्ल गिविंग इंडेंडेस 2020 में भारत को कौन से स्थान पर आए देखे वरी वरी इंपॉर्डेंट कोश्चन मैंने बताए कि एकर फर्स कंट्री कौन रही है तो पहले नंबर पकर पूछा रहा तो वह जाएगा इंडोनेशिया ध्यान रखेगा इंडोनेशिया कि प्रेसिडेंट का नाम मैं हमेशा बताता हूं वह जाएंगे जोको विडियो दो ठीक है जोको विडियो दो इंडिन ऐसे अगर प्रशिडेंट हो जाएंगे और इस कोशन के आंसर यानि हमारा भारत डोनेशन इंडिक्स यानि वर्ल्ड गिव इंडिक्स में कौन से स्थान पर आए तो वह रहाए चौदहमें स्थान पर वेरी वरी इंपॉड की तोरह इसको प्रकाशित क्या जाता है भारत का जो इस्थान हो जाएगा वो चौदहमें स्थान पर हो जाएगा अट से लिए न्यूजिलेंड जो है टॉप 10 में इस्थान बरकरा रखा है लेकिन पहले नंबर पर जो कंट्री हो जाएगी वह कौन हो जाएगी इंडोनेश कौन सी कंट्री हो जाएगी भाई वह जाएगी इंडोनेशिया आगे बढ़ते हैं ब्रिटेन ने यूरोपेन उनियन से अलग होने के बाद किस देश के साथ सबसे बड़ा व्यापारी समझाता जो है वह स्टार्ट किया है ब्रिटेन है रिसेंट्री साइंड बिगेस टेट से अलग होने के बाद एक बड़े वापारी समझाते पर नोने डील कर रहा है बाकी मैंने सी अब पीम आपको बता रखें जापान का पूछा रहागा तो यह से देश हुगा चाइना के तो बाई प्रसेडेंट हैं सी जिन पिंग ऑस्टेलिया के मैंने बताई रखें और अम उपिन डिसेंटली बबीता फोगाट गीता फोगाट विनेस होगा या फिर साख्षी मलिक तो जहीं सरो जाएगा वह वह जाएँगी वह जाएंगी विनेस फोगाट जो सबसे पहले लॉरीयस में नॉमिनेट किया जा गया था तो अगर पूछा रहेगा कि कौन से ऐसी भारती प्लेयर हैं जिनको सबसे पहले लॉरियस जो वर्ल्ड अवार्ट्स होते हैं उसके लिए नॉमिनेट किया गया था कमबैक की कटेगरी में तो विनेस होगाठी हो जाएंगे तो यह कोशन भी आपको पूछा दा सकता है आगे बढ़ते हाले में स्री वेंकेटेस्वर स्वामी मंदिर का अधार सिला कहां रखी गए वेर इस दा फांडेशन स्टोन और वेंकेटेस्वर स्वामी टिंपल लेड र तो करेंट में लेटेनेंट गवर्नेंट लेड जी मनोस इनहां जी भी गए थे तो स्री वेंकेटेस्वर स्वामी मंदिर की अधार सिला कहां पर रखी गई है तो वह रखी गई है जम्बू कास्मीर में यह भी अच्छा कोशन जो कि आपको पूछा रहा सकता है ध्यान लग सकता है वह भी अच्छा कोशन है फिलाल इस कोशन का अंसर जम्बू कास्मीर लेटनेंट गवर्नर पूछा जाएगा वह जाएंगे मनोस इनहां जी और आन्रपदेश के अगर गवर्नर पूछे जाएंगे तो वह जाएंगे आपके आरीफ मुहम्मद खान आगे बढ़ते ह हालएं में किस राजे सरकार ने वैदिक सिच्छा और संसकार बोड का गटन करने का फैसला लिया ये भी बहुत अच्छा कोशन है रिसेंटली विच स्टेट गोर्मेंट वैधिक एजुकेशन संसकार बोड बेरी वेरी इंपॉर्टन कोशन और यह उसी राजे ने किया जिस और यह सारी चीज़े जो है उनको गठित कर दिया जाएगा ठीक आने वाले महीनों में इस कोशन कांशल हो जाएगा राजिस्थान अस्रोग यहां के सीम हो जाएगा तो कल राज में सरे आना के मैंने बताय था मनुहराल खटर सीम हो जाएगे गवरनर पूचा जाएगा सत् classes दोनों को ठीक है, दोनों को आप कैसे जोईन कर सकते हैं, वो मैं आपको बता देता हूं, कि कैसे आप classes join कर सकते हैं, एक second, क्या हो गया वैस मैं दिक्कत, चले, मैं यहाँ से add कर देता हूं, तो कैसे आप कर सकते हैं करना कि है अपको कि नश्माइक का क्या करना है आपको के लिगोटब्र करके कि आपको फिर सब कहांगेगा इक बाइब गति हुद मागेगा अग्य चिए चलती हैं आपको जल्द हो जाएंगी जहाँ यहां पर आपको 30 प्लस batches every week मिलते हैं अगर आप प्लस courses के लिए 300 classes per day 70 plus educators मिलते हैं 40,000 recorded contents, 30,000 आपके practice questions 90 प्लस टुस्टे लेर्न हैं जो की फादा उठा रहे हैं प्लस यहां पर बहुत सारे batch courses चलाए गए हैं आपके लिए जिनका फादा आपके upcoming examinations group D और NTPC के 7th phase के लिए और भी examinations जो है आपके उसके लिए फादा उठा सकते हैं देखें प्लस classes के लिए और paid classes के लिए और free classes के लिए दोनों के लिए एक ही code है free classes के लिए क्लासे के लिए क्लासे क्लाना होगा वहां पर आपको unlock code आपको यही कोड यूज करना होता है तो अगर आप पेड क्लासे के लिए तो भी आप यही कोड कर सकते हैं किसी वी कटा इंगर बाकी के हम कोशन्स ले लेते हैं जो बाकी के कोशन्स रहे हैं चले इस question के answer क्या हो जाएगा वो हो जाएगा राजस्थान अगला question है हाले ही में किस criticator ने अपनी आत्म कथा believe लिखी है यह मैंने सब को ही बता रखा है कि believe किसने लिखे बाई सुरेश रहना नहीं ध्यान देखेगा very very important question जो की पूचा जा सकता है तो इस question के answer कौन हो हाले ही में किस राजे सरकार ने भारत रण और पदम पुरसकारों को अपने संस्रेंड के स्थापित करने की गोशना करी which state government had recently announced to institute the own version of भारत रण पदम अवार्ट महरास्ट्रा हर्याना आसम या केरला तो यह काम किसने करा है यह करा है असम है मैंने अंदर ही आपको starting में हि पुस्तकाले का उध्धाटन किया गया यह वह अच्छा कोशन है इनविच कंट्री महात्मा गांधी लावरेरी रेवेरी इस्को बीणों कर लिजेंगा अगर रहाँगा कि गांदी सांती पुरसकार किसको मिला था तो अब्दृरहमान ये भी ध्यान रखेगा मुझीबृरहमान ध्यान रखेगा जो कि आपको पूछे जा सकते हैं आगे बढ़ते हैं हालई में कौन सा केंसासित पदेश खुले में सौक्ष मुक्त गोशित हो गया विच उनियन टरिटरी हैस बें डिक्लेरड ओपन डिफेक्षन फ्री रिसेंट ली चंदीकर जंबू कास में लद्दाक या दिल ली तो यह कर दिया लद्दाक ने लद्दाक ने खुद को ओपन डिफेक्षन फ्री जो है गोशित कर दिया है यानि कौन सा केंसासित पदेश खुले में सौच मुक्त गोशित हो गया तो वह कौन सा हो जाएगा लद्दाक लद्दाक के लेट्टनेंट गर्णर पुछे जाएंगे तो वह कौन हो जाएगे आरके मातुर यह भी दियान जाएगे वह जाएगे डीगुकेस द्यान लखेगा किसने जीत लिया है तो वह जीत लिया डीगुकेस ने गिल्फेंट चैलेंचेस का किताब जीत लिया है यह भी अच्छा कोश्चन है अभी मैंने आपको बता था कनेरू हमपी को स्पोर्स परसन आफ देयर चुना गया है विश्वनातन आनांद की मैंने किताब बताई थी आपको जो कि आपको पूछी जा सकते हैं माइन मास्टर तो यह जीत लिया तो वह जीत लिया डीगुकेस में यह भी अच्छा कोशन जो कि आपको पूछा जा सकता है 2021 की सिप्री रिपोर्ट के अनुसार भारत के पास कितने परमालो हतियार है according to the 2001 सिप्री रिपोर्ट how many nuclear weapons does India have 125, 785, 554 या फिर 156 तो जो सही इंसर हो जाएगा वह हो जाएगा 156, ध्यान रखी का जो सही इंसर हो जाएगा वह कितना हो जाएगा 156, 156 जो है परमालो हतियार भारत के पास है सिप्री 2021 की रिपोर्ट के अनुसार, यह भी अच्छा कोशन है जो कि आपको पूछा जा सकता है सिप्री का फुल फॉर्म मुख्याला पूछा जागा नॉर्वे उसलो में और 1966 में स्टैबलिस्मेंट हो दिए डैन स्मिथ इसके क्या हो जाएगे वह हो जाएगे हिड यानि डिरेक्टर अगर पूछा जाता है तब आगे बढ़ते हैं दोस्तों यह आपका कोशन है कि राजा पर्व तेहवार जो है वो किस राज में मनाया जाता है इन विच स्टेट राजा पर्व फेस्टिबल सेलिब्रेटेट गुच्रात बिहार सिक्के मोडी सा तो आज भी आपको वही करना पड़ेगा जो आपने लास द्यान रखे अपना मिलते हैं आपको कल के करें डिफेस में तेंकी सो मुच बबाए टेक केर